नमस्कार, संसद समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं नदीम अंसारी। शुरुआत करते हैं लोकसभा से। लोकसभा में सरकार और विपक्ष में चल रहे गतिरोध के बीच आज अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी से संबंधित एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक 2021 पारित हो गया। विधेयक के पक्ष में तीन सौ छियासी मत पड़े। लगभग दो तिहाई बहुमत के साथ ये बिल पारित हुआ। संसद में पूरे सत्र के दौरान ये पहला अवसर था जब सरकार और विपक्ष के बीच सहमति के बाद किसी विधेयक पर चर्चा हुई। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि ये विधेयक पिछले पिछड़े वर्गों के हितों को पूरा करने वाला है। उन्होंने कहा कि ये विधेयक ओबीसी समाज को मजबूती प्रदान करेगा। इससे महाराष्ट्र सहित सभी राज्यों की अपनी ओबीसी सूची तैयार करने की शक्तियां फिर बहाल होंगी। उन्होंने कहा कि राज्य ओबीसी के संबंध में निर्णय ले सकेंगे और ओबीसी को कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मिलेगा। उन्होंने ओबीसी के कल्याण के लिए केंद्र सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की जानकारी दी। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि अब ओबीसी छात्रों के लिए मेडिकल कॉलेज में करीब 4000 और सीटें उपलब्ध होंगी। विधेयक में राज्यों और संघ शासित प्रदेशों को सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों की अपनी सूचियां तैयार करने के लिए सशक्त बनाने का प्रावधान है। इससे पहले सुबह सदन की बैठक शुरू होते ही विपक्षी सदस्यों ने नारेबाजी और हंगामा शुरू कर दिया। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने हंगामे के बीच प्रश्नकाल शुरू कराया, लेकिन विपक्षी सदस्य आसन के नजदीक आकर नारेबाजी करने लगे। अध्यक्ष ने सदस्यों के आचरण पर अप्रसन्नता जाहिर करते हुए सदन की बैठक दोपहर 12 बजे तक स्थगित कर दी। 12 बजे दोबारा सदन की कार्रवाई शुरू होने पर अध्यक्ष ने विभिन्न विषयों पर सदस्यों द्वारा दिए गए स्थगन प्रस्तावों को अस्वीकार कर दिया। सदन में एक बार फिर विपक्ष का हंगामा और नारेबाजी शुरू हो गई। इस पर अध्यक्ष ओम बिरला ने सदस्यों से आग्रह किया कि वो सदन की मर्यादा नहीं तोड़ें। अध्यक्ष ने नारेबाजी कर रहे सदस्यों से सवाल किया कि क्या वो एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन विधेयक पर चर्चा नहीं कराना चाहते। उन्होंने सदस्यों से अपने अपने स्थान पर चले जाने को कहा। अध्यक्ष के आग्रह पर सदस्यों ने नारेबाजी बंद कर दी और अपने अपने स्थान पर बैठ गए। विधेयक पर हुई चर्चा के दौरान अनेक विपक्षी दलों की तरफ से आरक्षण की सीमा 50% से ज्यादा बढ़ाने की मांग भी सदन में रखी गई और इंदिरा साहनी फैसले का हवाला दिया गया। इंदिरा साहनी मामले, जिसे मंडल फैसले के रूप में जाना जाता है, उसमें कहा गया था कि आरक्षण की सीमा 50% से अधिक नहीं हो सकती। चर्चा की शुरुआत करते हुए कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि एक महत्वपूर्ण विधेयक होने और तीन चौथाई सदस्यों की वोटिंग आवश्यक होने के कारण उनकी पार्टी इस चर्चा में भाग ले रही है। उन्होंने आरक्षण में कांग्रेस के योगदान को याद करते हुए पंचायती राज कानून लागू करने में राजीव गांधी की भूमिका की सराहना की। उनका आरोप था कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनावों को ध्यान में रखकर ये विधेयक इस समय लाया गया है। मराठा आरक्षण की चर्चा करते हुए उन्होंने केंद्र सरकार से महाराष्ट्र की मांग पर गौर करने को कहा। उन्होंने आरक्षण में 50% की सीमा बढ़ाने के लिए एक अन्य विधेयक लाने की मांग की। भाजपा की संघमित्र मौर्य ने कांग्रेस पार्टी पर आरोप लगाया कि वो आरक्षण को रद्द करने के लिए नीट लाना चाहती है। उनका कहना था कि नीट एनसीईआरटी के पाठ्यक्रम पर आधारित है और गरीब इस पाठ्यक्रम को नहीं पढ़ते।
उन्होंने कहा कि कानून बनने के बाद ओबीसी का प्रतिनिधित्व बढ़ेगा। इसी पार्टी के डॉक्टर संजय जायसवाल, गणेश सिंह, राजेश वर्मा और डॉक्टर प्रीतम गोपीनाथ मुंडे ने विधेयक का समर्थन करते हुए कांग्रेस की गलत नीतियों के लिए उसकी आलोचना की। डॉक्टर जायसवाल का कहना था कि कांग्रेस पार्टी ने सामाजिक न्याय से जुड़ी अधिकांश रिपोर्टों को दफन कर दिया। द्रमुक के टीआर बालू ने ओबीसी के आरक्षण की सीमा हटाने का मामला उठाया। उन्होंने ओबीसी के सही आंकड़े सामने लाने के लिए जातिगत गणना कराने की मांग की। तृणमूल कांग्रेस के सुदीप बंदोपाध्याय ने विधेयक का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि यदि सरकार पेगासस पर चर्चा कराने पर सहमत हो जाती है तो संसद में सामान्य तरीके से कामकाज हुआ होता। उनका कहना था कि पूर्व में किए गए संशोधन के कारण राज्य ओबीसी आयोग को निरर्थक बना दिया गया। इसी पार्टी के कल्याण बनर्जी ने याद दिलाया कि किस प्रकार 1990 में तत्कालीन प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव ने आरक्षण में आर्थिक मानदंड को शामिल किया था। संविधान संशोधन विधेयक पर अपनी बात रखने के बाद कल्याण बनर्जी ने कहा कि पेगासस पर चर्चा से सरकार क्यों भाग रही है। शिवसेना के विनायक राउत ने मराठी में अपनी बात रखी। उनका कहना था कि उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद सरकार इस संशोधन विधेयक को लाई है। चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए उसे याद दिलाया कि उसने काका कालेलकर आयोग को लागू नहीं किया, कांग्रेस ओबीसी के लिए आरक्षण नहीं लाई, वह अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी जिसने क्रीमी लेयर की सीमा बढ़ाई। एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने सरकार से आरक्षण की सीमा समाप्त करने का आग्रह किया। उन्होंने 50 फीसदी की सीमा के संबंध में कहा कि केंद्र सरकार अगर महाराष्ट्र सरकार के साथ खड़ी रहे तो ये समस्या भी दूर हो जाएगी। उन्होंने ओबीसी के आंकड़े रखने, पेट्रोल डीजल के दाम कम करने और बच्चों को कोविड का टीका लगाने की मांग भी की। बसपा सांसद रितेश पांडे का कहना था कि सरकार एक तरफ ओबीसी समुदाय के उत्थान का ढिंढोरा पीट रही है और दूसरी तरफ सरकारी नौकरियां कम की जा रही हैं। सपा सांसद अखिलेश यादव ने संविधान संशोधन बिल का समर्थन किया। उन्होंने सरकार की नीयत पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब तक 50 फीसदी की सीमा नहीं बढ़ाई जाएगी तब तक इसका फायदा कैसे मिलेगा। उन्होंने जातिगत जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक करने की भी मांग की। वाईएसआर कांग्रेस के बी चंद्रशेखर, जनता दल यूनाइटेड के राजीव रंजन सिंह और चंद्रेश्वर प्रसाद, बीजू जनता दल के रमेश चंद्र मांझी, टीआरएस के बीबी पाटिल, लोक जनशक्ति पार्टी के प्रिंस राज ने भी विधेयक का समर्थन किया। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के सांसद ए एम आरिफ ने आरोप लगाया कि अगर अगले साल उत्तर प्रदेश में चुनाव न होते तो सरकार ओबीसी के बारे में यह कदम नहीं उठाती। आईयूएमएल के ईटी मोहम्मद बशीर का आरोप था कि सरकार की ओबीसी नीति नेक नियत से परे है। उनका यह भी आरोप था कि ईडब्ल्यूएस लाकर सरकार ने आरक्षण की मूल भावना को कुचल दिया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के हसनैन मसूदी ने कहा कि इस अवसर इस सरकार ने राज्यों के अधिकार छीन लिए हैं और अब वो इस विधेयक को साका लाकर अपनी गलतियां सुधार रही है। अकाली दल सांसद हरसिमरत कौर बादल ने संविधान संशोधन का समर्थन किया, लेकिन साथ ही उन्होंने कृषि कानून के खिलाफ आवाज भी उठाई। वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल ने चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए पिछड़े समुदाय की जनगणना कराने की मांग की। उनका कहना था कि आज़ादी के बाद सभी जनगणनाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की आबादी की गणना की गई, लेकिन ओबीसी की नहीं की गई। चर्चा में शिवसेना के प्रताप जाधव, कांग्रेस के सुरेश धनोरकर, एस ज्योतिमणि, वाईएसआर कांग्रेस के मरगनी भरत, टीएसआर के टीआरएस के नमा नागेश्वर राव, कम्युनिस्ट पार्टी के सेल्वराज, टीडीपी के रमा नायडू और राम मोहन नायडू, बसपा के मलूक नागर, आरएलपी के हनुमान बेनीवाल, एआईएमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी, आरएसपी के एन के प्रेमचंद्रन, द्रमुक के दयानिधि मारन, निर्दलीय नवनीत राणा, आम आदमी पार्टी के भगवंत मान और बीजद के अच्युतानंद सामंत ने भी हिस्सा लिया। और अब समाचार राज्यसभा से। राज्यसभा में पेगासस जासूसी मामले सहित विभिन्न मुद्दों पर विपक्ष के भारी हंगामे के कारण मंगलवार को कार्यवाही बार बार बाधित हुई और पांच बार के स्थगन के बाद अपराह्न शाम करीब चार बजे पूरे दिन के लिए स्थगित कर दी गई। हालांकि सदन में आज देश में कृषि से संबंधित समस्याओं और उनके समाधान पर अल्पकालिक चर्चा शुरू हुई, पर विपक्ष के हंगामे के कारण ये पूरी नहीं हो सकी। पूर्वाह्न ग्यारह बजे बैठक शुरू होने पर हंगामे की वजह से उच्च सदन में आज भी शून्यकाल नहीं हो पाया और बैठक शुरू होने के कुछ ही देर बाद दोपहर बारह बजे तक स्थगित कर दी गई। सुबह बैठक शुरू होने पर सभापति एम वेंकैया नायडू ने आवश्यक दस्तावेज सदन के पटल पर रखवाए। इसके बाद सभापति ने सदन की सूचित किया कि तृणमूल कांग्रेस के सुखेंदु शेखर राय, कांग्रेस के मल्लिकार्जुन खड़गे, माकपा के इलामारम करीम तथा माकपा के भाकपा के विनय विश्वम ने पेगासस मुद्दे पर चर्चा कराने के लिए नोटिस दिए हैं। उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर सरकार की ओर से सदन में बयान दिया गया था, जिस पर सवाल और स्पष्टीकरण पूछे जा सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि सदन में आज कृषि संबंधित समस्याएं और उनके समाधान के मुद्दे पर एक अल्पकालिक चर्चा निर्धारित है। उन्होंने कहा कि किसानों का मुद्दा बड़ा है, महत्वपूर्ण है और इस पर चर्चा होनी चाहिए। इस बीच विपक्षी सदस्यों ने पेगासस मुद्दे पर चर्चा की मांग को लेकर हंगामा शुरू कर दिया। सभापति ने सदस्यों से सदन की कार्रवाई चलने देने और व्यवधान न डालने की अपील की। सदन में व्यवस्था न बनते देख उन्होंने बैठक शुरू होने के महज 10 मिनट के अंदर ही कार्यवाही दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दी। पहली बार के स्थगन के बाद सदन की कार्रवाई आरंभ होने पर उपसभापति हरिवंश ने प्रश्नकाल आरंभ कराया। इस बीच विपक्षी सदस्यों का हंगामा भी फिर से शुरू हो गया। हंगामे के बीच ही कुछ सदस्यों ने जल विद्युत परियोजना, कैंसर, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों और नवीकरणीय ऊर्जा से जुड़े पूरक सवाल पूछे और संबंधित मंत्रियों ने उनके जवाब दिए। उपसभापति ने हंगामा कर रहे सदस्यों से बार बार प्रश्नकाल सुचारू रूप से चलने देने का आग्रह किया, लेकिन सदन में हंगामा थमते नहीं देख उन्होंने बारह बजकर करीब तीस मिनट पर सदन की कार्रवाई दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी। दो बार के स्थगन के बाद उच्च सदन की बैठक जब दोपहर दो बजे शुरू हुई तो पेगासस जासूसी विवाद सहित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की मांग को लेकर अड़े विपक्षी सदस्यों का सदन में हंगामा फिर से शुरू हो गया। हंगामे के बीच ही पीठासीन अध्यक्ष भुवनेश्वर कालिता ने देश में कृषि से संबंधित समस्याओं और उनके समाधान पर अल्पकालिक चर्चा शुरू कराई। चर्चा में पहले भाजपा के विजयपाल सिंह तोमर और फिर बीजद के प्रसन्न आचार्य ने अपनी बातें रखी। इस बीच आसन के समक्ष आए विपक्षी सदस्यों का हंगामा तेज हो गया, जिसके कारण सदन की बैठक पीठासीन अध्यक्ष भुवनेश्वर कालिता ने दो बजकर सत्रह मिनट पर पंद्रह मिनट के लिए स्थगित कर दी।
पंद्रह मिनट बाद पीठासीन अध्यक्ष ने हंगामे के चलते बैठक और आधे घंटे के लिए स्थगित कर दी। इससे पहले कृषि विषय पर चर्चा आरंभ करते हुए भाजपा के विजयपाल सिंह तोमर ने कहा कि जो लोग किसानों के हितों की बात करते हैं, किसानों को बर्बाद भी उन्होंने ही किया है। उन्होंने कहा कि पिछले करीब सत्तर साल के दौरान देश में अधिकतर समय तक कांग्रेस ने शासन किया, लेकिन किसानों को न तो सिंचाई के साधन दिए गए, न भंडारण की व्यवस्था की गई और न ही किसानों की समस्याएँ हल की गईं। उनके दस साल का कृषि बजट वर्तमान सरकार के एक साल के कृषि बजट से भी कम था। तोमर ने कहा कि मोदी सरकार किसानों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है और इसीलिए तीनों कृषि कानून लाए गए हैं ताकि किसानों की समस्याएँ दूर हो और उनकी हालत सुधरे। उन्होंने कहा कि तीनों कानून अलग अलग समितियों की सिफारिशों के आधार पर बने हैं और इनके लिए विशेषज्ञों की राय भी ली गई थी। उन्होंने कहा कि तीनों कानून किसानों के पक्ष में, उनके हित में हैं। उन्होंने विपक्ष पर आरोप लगाया कि वो किसानों के कंधे पर रखकर बंदूक चलाना चाहता है। बीजू जनता दल के प्रसन्न आचार्य ने चर्चा में हिस्सा लेते हुए कहा कि हंगामे के बावजूद मैं किसानों के मुद्दे पर बोलने का अवसर नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि ऐसा करना उनके साथ अन्याय होगा। इस देश की बड़ी आबादी किसानों की है, जो अब तक बुनियादी सुविधाओं से वंचित रही है। सरकार उनके कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है और इसके लिए कई कदम भी उठाए गए हैं, लेकिन उनकी समस्याओं का हल नहीं निकला। उन्होंने कहा कि सीमांत किसानों की अपनी समस्याएँ हैं, कई किसानों के पास अपनी जमीन नहीं है। पिछले कुछ वर्षों में कई क्षेत्रों में मंदी का असर देखने को मिला है, लेकिन कृषि क्षेत्र में उत्पादन लगातार बढ़ा है। उन्होंने किसान सम्मान निधि की राशि बढ़ाने तथा स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशें लागू करने की मांग की। तीनों कृषि कानूनों का जिक्र करते हुए आचार्य ने कहा कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की लिखित में गारंटी दी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि आपने किसानों की आमदनी दोगुना करने का वायदा किया था, लेकिन ये वायदा पूरा नहीं हुआ। इसी बीच विपक्षी सदस्यों के हंगामे के कारण सदन की बैठक पीठासीन अध्यक्ष भुवनेश्वर कालिता ने दो बजकर सत्रह मिनट पर पंद्रह मिनट के लिए स्थगित कर दी। पंद्रह मिनट बाद पीठासीन अध्यक्ष ने हंगामे के चलते बैठक आधे घंटे के लिए स्थगित कर दी। आधे घंटे बाद यानी दोपहर करीब तीन बजे बैठक जब फिर शुरू हुई तो विपक्षी सदस्यों के हंगामे के बीच पीठासीन अध्यक्ष भुवनेश्वर कालिता ने घोषणा की कि उपसभापति ने विभिन्न दलों के नेताओं को विचार विमर्श के लिए अपने कक्ष में आमंत्रित किया है। इसके बाद उन्होंने बैठक को एक घंटे के लिए स्थगित कर दिया। इससे पहले कांग्रेस के जयराम रमेश ने कहा कि उन्होंने 23 जुलाई को तीनों कृषि कानूनों पर चर्चा के लिए ध्यानाकर्षण प्रस्ताव का नोटिस दिया था, लेकिन उनका नाम आज की कार्यसूची में सूचीबद्ध देश में कृषि से संबंधित समस्याओं और उनके समाधान पर अल्पकालिक चर्चा के लिए डाल दिया गया। उन्होंने पूछा, मेरे ध्यानाकर्षण प्रस्ताव का क्या हुआ? रमेश ने कहा कि नियम के अनुसार इस तरह का बदलाव करने से पहले सदन की भावना जानना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, लेकिन अगर जरूरी है तो सदन की भावना जान लें। तृणमूल कांग्रेस के सुखेंदु शेखर राय ने कहा, अभी सदन की भावना जान लीजिए। रमेश ने कहा कि 3 दिसंबर 2015 को आसन ने व्यवस्था देते हुए कहा था कि ध्यानाकर्षण प्रस्ताव को सदन की भावना जानने के बाद उसकी सहमति से अल्पकालिक चर्चा में बदला जा सकता है। यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ और सदन की भावना जाने बगैर सब कुछ एक पक्षीय तरीके से किया गया। ये मुझे स्वीकार नहीं है। पीठासीन अध्यक्ष भुवनेश्वर कालिता ने कहा कि ये निर्णय आसन का है।
और वो इसमें नहीं जाना चाहते। इसके बाद उन्होंने अल्पकालिक चर्चा शुरू करने के लिए विजय पाल सिंह तोमर का नाम पुकारा। सदन में पांच बार के स्थगन के बाद जब बैठक शुरू हुई तो पीठासीन अध्यक्ष ने सदन की कार्रवाई को पूरे दिन के लिए स्थगित कर दिया। उल्लेखनीय है कि उच्च सदन में विभिन्न मुद्दों पर विपक्ष के हंगामे के कारण मानसून सत्र के प्रारंभ से ही गतिरोध बना हुआ है। सदन में सत्र के दौरान जितने भी विधेयक पारित कराए गए उन्हें हंगामे के बीच ही पारित किया गया। और इसी के साथ संसद समाचार में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।